हरिद्वार दर्शन में हर की बॉड़ी के बाद अब हम चंडी देवी के दर्शन के लिए चल रहे हैं चंडी देवी टेंपल में अंदर जाने का रास्ता है देख सकते हैं आप कावी रशे गर्मी बहुत है लेकिन उसके बाद भी भक्तों के भीड उतनी की उतनी यहां हमें चैकिंग के बाद अंदर जाना होता है यहां हमें चंडी देवी के लिए उपर जाने के लिए रोपवे का टिकेट यहां लेना होता है 220 रुपे एक सदसी का टिकेट होता है आप चाहें तो मंसा देवी से भी एक साथ टिकेट ले सकते हैं टिकेट लेने के बाद हमें यहां बैटना होता है यहां बैट कर हम वेट करते हैं अपने नंबर का नंबर बराबर अनाउंस किया जाता है जैसे ही आपका नंबर आता है हमें रोपए की रास्ते पर ट्रॉली में बैटने के लिए जाना होता है कौन सा नंबर है अपना? नंबर सिधान, संतोर जी और हम भी अपने नंबर का वेट कर रहे हैं तो फैंस आपको वेटिंग में बैटना पड़ता है काफी रश रहता है चंडी देवी भी इसलिए आपको वेटिंग में इस तरह से बिठा देते हैं लेकिन नंबर बहुत जल्दी आ जाता है ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता है आप चाहें तो मंसा देवी से रोपवे और चंडी देवी रोपवे दोनों के टिकेट एक साथ ले सकते हैं लेकिन उसमें ज़्यादा वक्त लगता है इसलिए हमने अलग से टिकेट ले और अब हमारा नंबर आ चुका है हम लोग एंटर हो रहे हैं अंदर जाने का रस्था भी में आपको बता रही हूँ माता कि शंगार का सामन पूजा का सामन सब कुछ यहीं अविलिबल होता है सब कुछ यहीं अविलिबल होता है जादा रश होता है तो जादा घूमकर जाना होता है लेकिन अब हम लोग जब पहुँचे तो इतना रश नहीं था लेगे सीदे ही हमारा नंबर आ है यह देख सकते हैं आप रूफवे से पुछ अप ट्रॉली जाते हुए मैं आपको बता रही हूं जा भी रही है, आ भी रही है और हम लोगों का नंबर आ गया है सिद्धान और संतोष एक सीप पर बैटे हैं मैं और मेरे साथ भावी एक और हमें रास्ते में परीचेजिक से हुआ उनके साथ हम लोग चंडी देवी दर्शन के लिए आएं और मैं उनके साथ बैटी हूँ मुझे थोड़ा नीचे देखने पर डर लगता, इसलिए मैं देखती नहीं हूँ देख सकते हैं आप कितना सुन्दर सीन मादारानी का मंदिर उपर तो है खड़ी चड़ाई है और मैंने अपना माइन डाइवड किया वीडियो बनाने में नीचे मैं नहीं देख सकती हुझे चक्कर आते हैं इसलिए मैंने अपना माइन डाइवड करने के लिए मैं वीडियो शूट करने लगी और उपर अब हम लोग उतर चुके हैं चंडी देवी के मंदिर में प्रविश करने वाले हैं कुछ सीडियां हमें चड़ना होता है और आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल व्यूव जो इस वक्त में आपको दिखा रही हैं चंडी देवी हम लोग आ चुके हैं उपर फ्रेंट्स अब हम लोग मातरानी के दर्शन करेंगे जब बहुत है दर्शन करेंगे यहां प्रशाद की बहुत सारी बुकाने अवेलेवन से था रशन था लेकिन फिर भी हम लोग चल्दी आ गया है और बस घर्मी बहुत है आज मौसम बहुत परिशान कर रहा है बर ब्लॉग भी बनाना है आप सभी को यात्रा करवानी है तो बिल्कुल मैं लेके आई हूँ आपको चंडी देवी के मंदिर तो चल्ये देखते हैं मंदिर के अंदर मोबाईल ले जाना अलाउप है या नहीं अगर होता है तो मैं आपको बिल्कु गर्शन करवाऊंगी मां च हरीदुआर में कुल तीन शक्ति पीट हैं मंसा देवी, माया देवी और चंडी देवी शक्ति पीट यह शक्ति पीट इस्थापना का इध्यास ऐसा है कि एक समय में चंड और मुंड रक्षिश हुआ करते थे माता ने यहीं पर उनका वद किया और चंडी देवी कहलाई और चंडी देवी के नाम से यह शक्ति पीट इस्थापित हुआ मंदिर तक कहुँचने के लिए यहां भी हमें कुछ सीडियां चड़नी होती है यह देख सकते हैं भक्तों ने अपनी मननत लिये होंगे कुछ तो माता ने की चुनर और यहां बांध रखी है मननत करके जाते हैं माता ने सभी की मनुकामनाय पूरी करती है और आप इस वक्त जो सामने गेट देख रहे हैं वो माता रानी का मंदिर सिद्ध इस्थल शक्ति पीट प्राचीन माचंडी का मंदिर यहां तक मैं आपको लेकर आई हूँ लेकिन अंदर मोबाईल अलाव नहीं है दोस्तों तो मैं आपको माता रानी की मूर्ति तो नहीं दिखा पाऊंगी लेकिन मैं मंदिर तक ज़रूर आपको लेकर आई हूँ मिलते हैं दर्शन के बाद दर्शन हो गए हैं चंडी देवी के बहुत अच्छे से और देख सकते हैं उतरते वक्त भी सीड़ी में आपको चारों तरफ मनत लेकर लोग यहां पर माता रहनी की चुनर जो है बांदे हुए हैं चंडी देवी उपर पहाड़ी से बहुत ही खूप सुरत सुन्दर नजारा देखने को मिलता है मागंगा भी दिखती है तो फ्रेंट्स आई होप आपने चंडी देवी के दर्शन किये होंगे और हरी दुआर दर्शन में अब हम आगे बढ़ेंगे अगले विडियो में विडियो पसंद आया हो यह व्लॉग पसंद आया हो यात्रा मीना के साथ पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें लाइक शेर जरूर कीजिएगा